तो बच्चों आपने देखा कि किस तरह से श्री लंका के हालात दिन बदिन खराब होते जा रहे हैं आर्थिक संकट दिन बदिन गहराता जा रहा है यहां तक कि जीवन रक्षक आवश्रक्ताओं के पूर्ती कर पाना भी बहुत मुश्किल हो रहा है एक ऐसी परिस्थिती निर्मित हो गई है कि एक तरफ तो विदेशी कर्ज के बोज़ तले दब चुका है पूरी तरह से श्री लंका दूसरी और विदेशी मुद्रा भंडार लगातार कम होते जा रहे हैं कहें तो समाप्त हो चुके हैं ऐसी कंडिशन में हम यहाँ पे देखें कि विदेशी मुद्रा भंडार के अगर हम बात कर रहे हैं इसके पहले की स्थिती को हम जाने तो आज से महज तीन साल पहले विदेशी मुद्रा भंडार श्री लंका के पास लगभग 7.5 बिलियन डॉलर था जो की गिर्ती हुई अर्थ वेवस्था के कारण लगातार घटता गया और एक परिस्ति ऐसी आई जब जुलाई 2021 में यह लगभग 2.8 बिलियन डॉलर तक सिमट कर रहे गया लगातार इस गिरावट के चलते आज जो श्री लंका के इस सिती है वो हम सब के सामने है बात करें अगर यहाँ पर श्री लंका के विदेशी कर्ज की तो अब उसकी इस्थिती नहीं बची है कि वो किसी प्रकार के विदेशी कर्ज या उसकी किस्तों को चुका पाए इसका कारण ये है कि श्री लंका में रूपय की वैल्यू जो है उनकी श्री लंकाई जो करंसी है उसकी जो वैल्यू है वो कम हो गई इस पूरे टॉपिक में हमको दो वाक्य जो देखने को मिले उन पे हम एक नज़र डाले उन पे फोकस करें एक तो हमने देखा कि विदेशी मुद्रा भंडार लगभग पूरी तरीके से समाप्त हो चुका है दूसरी उस देश की करंसी की वैल्यू जो है वो कम हो गई है इन दोनों को अगर हम अलग-अलग विसलिशनात्मक रूप से इनका अध्यन करें इनको समझें तो शायद हम और अच्छे से समझ पाएंगे कि श्रिलंका के ऐसे हालात के कारण क्या है और यह जो दो परिस्थितिया जिन पर हम बात करने जा रहे हैं वो किसी देश के लिए कितनी मातोपूर है या इनका अनुपात गड़बढा जाना कितना घातक हो सकता है सबसे पहले हम बात करें विदेशी मुद्रा भंडार की यानि कि किसी भी देश के पास उस देश के अत्रिक्त अन्य देशों की जो मुद्राय होती है उनका जो भंडार होता है वो है विदेशी मुद्रा भंडार हमने अंतराश्टी वेपार के अंतरगत पढ़ा कि हम आयात और नर्यात का वेपार करते हैं अपने देश से हम अपने जरूरत की वस्तुओं को विदेशों से मंगाते हैं और हमारे पास जो अत्रिक्त वस्तुओं हैं जिनका उत्पादन हमारे अच्छा खासा होता है उनको हम विदेशों में निर्यात कर देते हैं बात जब हम आयात की करते हैं तो जब हमको किसी दूसरे देश से माल खरीदना होता है तो हमको उनके देश की करंसी में ही उनको भुकतान करना होता है लेकिन फिर भी जब की हम बार बार रुपए के तुलना डॉलर से कर रहे हैं तो डॉ अंतरास्ट्री वयपार में डॉलर जो है इसको वैश्विक करंसी का रुत्बा प्राप्त है ऐसा इसलिए है क्योंकि विश्वक के अधिकांश देश अपने अंतरास्ट्री वैपार में अपने आयात निर्यात में डॉलर का प्रियोग करते हैं आप देखते होंगे कई बार न्यूस में भी सुनते होंगे कि रुपए जो है उसकी वैल्यू गिर गई भारती रुपए की वैल्यू गिरती जा रही है तो गिरती जा रही है किस से हम कंपेर करते हैं डॉलर से कंपेर करते हैं डॉलर क्योंकि वेश्विक करिंसी है जादा से जादा अंतराश्ट्री वेपार डॉलर के द्वारा होता है किस तरह से रुपए गिरता है घटता है बढ़ता है इसको मागे देखेंगे फिलहाल हम बात कर रहे थे यहां पर विदेशी मुद्रा भंडार की तो जब हम किसी दे दूसरे देश को वस्तु का नर्यात करते हैं बेचते हैं तो हमको उस देश की मुद्रा प्राप्त होती है डॉलर के रूप में या उस देश की करंसी के रूप में हमको विदेशी मुद्रा प्राप्त होती है इसी को हम जो कलेक्ट करके रखते हैं अपने भंडार में रखत कि इसका संतुलन बना रहना बहुत जरूरी होता है कई बार क्या होता है कि आयात बहुत अधिक हो जाता है और नर्यात हो जाता है कम आवशक्ता की वस्तों का तो हम अपने देश में आयात करते हैं लेकिन कई बार हम अनावश्यक वस्तों का बहुत ज्यादा आयात करते हैं दिए बार लगतार विदेशी हैं से विदेशी मुद्रा भंडार से विदेशी मुद्राइ विदेशों में जाते रहती हैं और वो मुद्रा भंडार विदेशी मुद्रा भंडार कम होता जाता है लेकिन जब हम निर्यात करते हैं तो विदेशी मुद्रा हमारे पास आती है ऐसे कंडिशन में जब आयात बहुत अधिक हो जाता है और निर्यात बहुत कम हो जाता है तो क्या होता है जितनी विदेशी मुद्रा हमारे पास आती है उससे कहीं जादा विदेशी मुद्रा हम आयात करने में खर्च कर देते हैं यहाँ पर संतुलन गड़बडा जाता है यहाँ पर हमारा जो विदेशी मुद्रा भंडार है वो कम होता जाता है लगभग यही इस्तिती श्रिलंका की थी लगातार कई लंबे समय तक बनी रही और आज विदेशी मुद्राबंडार की समाप्ती की यह इस्तिती सायद श्रिलंका को इस पायदान पर लाकर छोड़ चुकी है दूसरा हम बात करते हैं यहां पर रुपे की वेल्यू का गिरना अक्सर हम टीवी न्यूस चैनल में सुनते होंगे कि रुपे में गिरावट आई रुपे में भारी गिरावट आई है रुपे की वेल्यू कम हो गई रुपे के तुलना हम डॉलर से करते हैं अब ही हम देखते ह कि किस प्रकार रुपे की वैलçeव डॉलर की तुलना में घड़ती है या बढ़ती है एक उदारन के लिए हम बात करते हैं आज अमेरिका का जो एक डॉलर है वो भारत के लगभग 80 रुपे के बराबर है तो हम यहां पे देखते हैं कि किस प्रकार डॉलर को हम compare करते हैं रुपए से कई बार जब हम देखते हैं कि अमेरिकन डॉलर यानि एक डॉलर की जो value है वो भारत के 60 रुपए के बराबर हो गई तो हम ये मानते हैं कि बढ़त आई हमको एक डॉलर की बदले कम रुपए देना पड़ रहा है फिर हम बात करते हैं कि अब ये स्थिति है कि अमेरिकन एक डॉलर जो है उसकी value जो है वो भारत के 82 रुपए के बराबर हो गई यानि फिर से हम देख रहें कि डॉलर की value बढ़ गई और एक डॉलर की बदले हमको 82 रुपए देने पड़ रहे हैं पहले 60 रुपए देने पड़ रहे थे तो एक एक्जामपल के तोर पर हम यहां समझना चाह रहे हैं कि कि किस प्रकार हम देखते हैं कि डॉलर के मुकाबल रुपए की जो value है वो बढ़ती या घटती रहती है लगभग यही इस्थिति होती है जब भुकतान संतुलन की जो इस्थितिया होती है वो प्रतिकूल होने लगती है विदेशी मुद्राबंडार जब घटने लगता है और आयात जो है वो बढ़ने लगता है जबकि नर्य रात उस स्पीड में नहीं बढ़ पाता कि वो भुकतान संतुलन की एक अनुकूल स्थिति को निर्मित कर सके इसी क्रम में हम इसको एक एक जांपल से देखे तो हम देखते हैं कि अंतर रास्ट्री वैपार में जितने भी कारोबार होते हैं लगभग उन सब कारोबार के लि अच्छा प्रोडक्षन हमारे देश में भी होता है लेकिन फिर भी हम ब्रांडेट चीजों के पिछे भागने का एक हमारा फैशन है तो बहुत सारे खादपदार्थ भी हम अन्य देशों से आयात करते हैं साथ साथ हम देखें तो बहुत सारे इलेक्ट्रिक आइटम बहुत तो बहुत जादा डॉलर उनको देना पड़ता है खर्च करना पड़ता है लेकिन यहां पर अगर इसी तरह से हम आयात करते रहे और डॉलर खर्च करते रहे तो विदेशी मुद्रा भंडार जो होता है वो हमारा धीरे धीरे घटने लगता है दूसरी एक महत्तुपूर बा हम इसको बहतर समझ सकें मान लेजिए हमने अमेरिका से कुछ कारोबार किया और हमारे पास जो अमेरिकन डॉलर है वो है लगभग यहां पर एक हजार डॉलर और अमेरिका के पास हमारे देश के जो करेंसी है वो है 80,000 रुपेस अब इस कंडिशन में हम देख रहे हैं कि एक डॉलर की वैल्यू है 80 रुपे और अब अगर दोनों के पास देखा जाए तो फिलहाल बराबर रकम है हमारे पास चाहे हम उसको एक हजार डॉलर बोले या अमेरिका उसको 80,000 रुपेस बोले वैल्यू दोनों की बराबर है देख रही है अब मान लो हमें अमेरिका से कोई जरूरी समान आयात करना पड़ता है खरीदना पड़ता है तो हम उस आयात किये गए समान के बदले में उसको देंगे डॉलर यहां पर हम देखते हैं कि मान लो हमारी करंसी के हिसाब से हमने लगभग 8,000 रुपे की वैल्यू की हमने समान वहां से खरीदा तो हम उसको कितने डॉलर देंगे यहां हम उसको 100 डॉलर देंगे ऐसी कंडिशन में हमारे पास जो 1000 डॉलर थे उसमें से 100 डॉलर निकल गए 900 डॉलर बचे अमेरिका के पस ओलरेडी जो हमारे पैसे थे वो और बढ़ गए याने जैसे जैसे हम आयात करते गए वैसे वैसे हमारे विदेशी बहुत बहुत बात है लेकिन अगर इस अनुपात में हम निर्यात ना कर पाएं तो कही न कहीं विदेशी मुद्रा बहंडार कम होता चला जाता है आयात बढ़ते चले जाए और निर्यात घरता चले जाए enlight की जो इस्थिति है यह भुकतान संतुलन की प्रतिकूलता को जन्म देती है इस पूरे अध्याय में हम भुकतान संतुलन के बारे में ही जानेंगे हमने देखा कि किस प्रकार भुकतान संतुलन की इस्थिति उत्पन होती है आयात और नर्यात वैपार का विदेशी मुद्रा और देश की करनशी का किस प्रकार भुक्तान संतुलन पर प्रतिकूल प्रभाव पढ़ता है यहां हम देखते हैं कि जब हम गिरावट की बात करते हैं गिरावट बात करते हैं तो भारत में जो अंतरास्ट्री वैपार है इनका क्या असर देश पर पड़ता है सबसे पहले बात तो हम यह जान लें कि भारत अपनी जरूरत का लगभग 80 प्रतिश्यत जो पेट्रोलिय मुद्पाद है वो अन्य देशों से प्राप्त करता है अब ऐसी कंडिशन में अगर रुपे में गिरावट आती है रुपे में गिरावट के लिए एक्जामपल देखा कि डॉलर की तुलना में हमारा जो रुपे है उसकी जो वेल्यू है वो घर्ती चले जाती है ऐसी कंडिशन में क्या होता है कि रुपए की इस सिती में गिरावट आते आते जो पेट्रोलियम उत्पादों का आयात होता है वो फिर महंगा होने लगता है धीरे धीरें को जादा विदेशी मुद्रा देनी पड़ती है और पेट्रोलियम उत्पाद का आयात महंगा होता जा अब अन्तराश्ट्रे इस तरह पर हम अगर इस तरह के व्यपार की बात करते हैं तो यह तो कोई छोटी-मोटी बात हजार या लाकों रुपए होती नहीं है इसका सिधा-सिधा आसर हम देखते हैं एक अनुमान के अनुसार हम देखते हैं कि डॉलर के भाव में अगर एक रु प्रोड रुपए का बोज एक्स्ट्रा पढ़ जाता है और इसी बढ़ते हुए बोज को पूरा करने के लिए जो पैट्रोलियम वेपार के अंतरगत जो उद्योग आते छेत रहते हैं वो अपने प्रोडक्शन वो अपने जो भी पैट्रोलियम उत्पाद होते हैं उनका वो फ्लैक्ट्ट होता रहता है बढ़ते रहता है यह वह सारा का सारा जो अंतर राष्ट्री वेपार से यह कनेक्ट्ट होता है इनका मुद्रा के मुल्य में होने वाले उतार चड़ाओ पर निर्भर करता है एक अनुमान से हम ये भी देखते हैं कि अगर पैट्रोल की कीमत में दस प्रतिशत व्रिद्धी हो जाती है तो महंगाई पर उसका असर लगबग पॉइंट एट परसेंट तो पड़ता ही है क्या कारण है इसका अंतर पैट्रोलियम का आयात नेर्यात अंतराष्ट्री वैपार चेत्री की चीजह है लेकिन हम जिन वस्तों का प्रियोग करते हैं वह कही न कहीं इन्ही पैट्रोल और डीजल से संबंधित संद्मदित उतमादों पर निरभर करते हैं सबस्स राज में नहीं होता है पेट्रोलियम के बढ़ते हुए रेट उत्पादों के मूले में जुड़ जाते हैं आप देखते होंगे कि जैसे ही पैट्रोल ये डीजल का मूले बढ़ता है आप जिन पदार्थों का प्रयोग कर रहे हैं उनका मुल्य बढ़ जाता है सबसे बड़ी बात यह है कि अंतर राश्ट्री व्यपार में होने वाले इस प्लैक्ट्रेशन का सीधा सीधा असर क्योंकि जनता की जेब पर पड़ता है इसलिए कहीं न कहीं एक अच्छा जीवन इस्तर देन इतना ही महत्यपूर्ण है जैसे हमने देखा कि विदेशिय बुद्रभंडार के कारण श्री लंका के स्थिति काफी गंभीर हो गई कहीं न कहीं यह भुगतान संतुलन भी कारण बना श्री लंका के ऐसे स्थिति का आईए एक नजर डाले कि कौन-कौन से ऐसे कारण थे जि देश इससे प्रभावित हुए श्री लंका की अगर हम बात कर रहे हैं तो सबसे पहली बात तो हम यह जान ले कि श्री लंका का जो परियतन है वो उसके जीडीपी में लगभग 10 प्रतिशत से ज्यादा का युगदान देता था अब क्योंकि कोरोना एक संक्रामक महामारी थ ना करें परियतन ना करें ऐसी कंडिशन में लोगों ने श्री लंका आना जाना बंद कर दिया छोड़ दिया कोई कहीं भी नहीं जा रहा था श्री लंका जाने का भी प्रश्ण नहीं उठता था यहां से श्री लंका के परियतन के छेत्र में जो ग्रोथ हो रही थी जो परि हम करें GDP की तो एग्री कल्चर के बाद परेटन ही श्री लंका के लिए सबसे महत्पूर्ण अस्थान रखता था और अब जबकि परेटन के इस्थती लगबग सभी देशों के साथ साथ श्री लंका की भी बिगड़ चुकी थी तो एक तो इस कोरोना महमारी के कारण श्री लं घरेकर यह मान लिया गया कि केवल और गैनिक एग रि कल्चर की आज जै जो फडटिलाइजर का उप्योंग किया जाता था उनको बैंड कर दिया गया स्वास्त अक तो को ध्यान में लेकिन देश की जनसंख्या को देखते हुए इतनी अच्छी ग्रोथ या इतनी फसल इतने फसल का उत्पादन वहाँ पर नहीं किया जा सका जिससे पूरे देश के लोगों की आविश्रक्ता को यानि खाद सम्मंधी आविश्रक्ताओं को पूरा किया जा सके एग्रिकल्चर क इस्थिती केवल और्गैनिक बेस्ट होने के कारण इतनी खराब होती गई कि जिन चीजों को जिन खाद्यपदार्थों को श्रीलंका आयात नहीं करता था धीरे धीरे उनको भी वो आयात करने लगा बात करें अगर हम चीनी चावल दाल इस तरह की आवश्यक खाद्यपदा निर्यात कम और आयात जादा ये भी एक महत्वपूर्ण कारण था क्योंकि बहुत अच्छे प्रोडक्शन हो बहुत अच्छी किसमी की वस्तु उत्पादित हो कोई ब्रांड बन सके ऐसा कोई प्रोडक्शन वहाँ पर नहीं था जिनका निर्यात किया जा सके निर्यात को धीरे-धीरे घटाता गया, लेकिन आयात को आवशक्ता से भी जादा किया जाने लगा, ऐसी कंडिशन में विदेशी मुद्रा आती कम थी, जाती जादा थी, और हमने देखा कि किस प्रकार विदेशी मुद्रा बंढार लगातार कम होता गया, यानि कि भुगतान संतुलन की प्रतिकूल होती गई बिगड़ती गई साथ सबसे बड़ा एक कारण बना टेक्स कटौती टेक्स रेट जो था वो लगातार कम कर दिया गया टेक्स जो कि किसी भी देश के राजस्व का एक बहुत महत्वपूर्ण साधन होता है टेक्स के आभाव में अगर मिलता है अगर टेक्स सरकार को तो वो जनता के कल्यान के लिए उसको खर्च करती है लेकिन बिना टेक्स के लिए बिना शुल्क लगाए कितने धनका अपवए कोई सरकार अपने देश के जनता के कल्यान के लिए कर सकती है एक अपनी अच्छी छवी बनाने के लिए लोगों को मुफ्त में सुविधाय मुहया कराना कहीं न कहीं ये जो विचारधारा थी काफी घातक से दूई तो ऐसे बहुत से कारण बने जिसने श्री लंका के भुकतान संतुलन की जो इस्तिती थी उसको पूरी तरीके से बिगाड़ दिया तो किसी भी देश के सामने इस तरह के इस्तिती ना आए प्रतेक देश में भुकतान संतुलन की इस्तिती को बनाया रखा जा सके इसके लिए हम को क्या करना होगा क्यों जरूरी है भुकतान संतुलन के स्थिती को बनाए रखना कौन-कौन से से कारण होते हैं जिससे भुकतान संतुलन प्रतिकूल हो जाता है इन सब विशेप पर हमागे चर्चा करेंगे लेकिन इससे पहले आईए हम देखते हैं भुकतान संतुलन क्या है इसका विबन आर्थ शास्त्रियों ने किस तरह से इस शब्दिक का प्रयोग किया है और किस तरह से हम इनकी परिभाशाओं का एक वसलेशनात्मक अध्यन पस्तुत कर सकते हैं बहुतान संतुलन के अर्थ को कुछ इस प्रकार से समझाया जा सकता है भुख्तान शंतुलन किसी देश के वस्तों के आयात और नर्यात Люб्यन विवरण होता है याने दो देशों के मध्य किनकिन वस्तों का आयात किया गया किनकिन वस्तों का निर्यात किया गया और उसमें किस मुद्रा का कितनी राशी का प्रियोग किया गया इस सब का विवरण हम भुक्तान संतुलन को मानते हैं एक महत्तवपूर्ण बात ये कि इसमें अन्य कई लेन देन यानि आयात निर्यात के जो value होती है जो मुल्ले होता है तो हम बार-बार देखी रहें लेकिन इसके अलावा सो बार देको होते हैं वो भी हम को बुठतान संतूलन की कंडीशन में देखने होते हैं जैसे कि हम इन्म पर एक नजर डाले तो देखते हैं कि बीमा है जहाजी किराया है क्योंकि जो अंतराश्ट्री वेपार होते हैं उनमें हमको समुधर के माधयम्से वेपार करना होता है तो जहाजी किराया देना होता है यह जो प्रोडक्ट होते हैं जिनका आयात निर्यात किया जाता है बहुत expensive होते हैं इनके दूरी बहुत ज़ादा होती है इसलिए इनका insurance क दिसा एक प्रश rend करते को अर्ट ko कर रहे हैं कि बैंकों कर रहें तो बैंकों पर णत्रइंग नरौत है क्रिशा की मुद्रा को अन्य देश्यों की मुद्रा में परिबर्तित करने की माथ करते हैं तो वहाँ पर हमकों बैंकों का सहारा लेना पड़ता है और बदले में कुछ शुल्क भी देना पड़ता है तो ये भी वह जो है वो भुक्तान संतुलन के अंतरगत क्यालकुलेट कर लिया जाते हैं साथ में बहुत से जो रिड संबंधी काम किया जाते हैं विदेशों से लिए ग कालकुलेट करते हैं फिर प्रॉफिट जो हम गेन करते हैं वो सारी चीजे भी इनमें जुड़ जाती हैं पूंजी संबंधी जो स्थानांत्रण होते हैं पूंजी गत जो खरीद या विक्री होती है और साथ ही सेवाओं से संबंधित जो व्यापार होता है उन सभी के आयव समय में समस्त विदेशी लेंदेनों का संपूर्ण विवरण होता है अब अगर हम बात करें कि विभिन आर्थशास्त्रियों ने भुक्तान संतुलन को किस किस तरह से समझाया है तो आएए हम भुक्तान संतुलन के कुछ परिभाशाओं पर एक नज़र डालें प्रोफिसर वेनहम के अनुसार किसी देश का भुक्तान संतुलन किसी देए हुए समय में संपूर्ण विश्व के साथ उसके लेंदेन का लेखा जोखा होता है प्रोफिसर वॉल्टर क्रोज के अनुसार भुक्तान संतुलन किसी देश के निवासियों तथा शेश विश्व के निवासि प्रोफिसर किंडल बर्गर के अनुसार किसी देश का भुक्तान संतुलन उस देश के नागरिकों तथा विदेशी देश के निवासियों के बीच एक निश्चित समयावधी में होने वाले समस्त आर्थिक लेंदेन का क्रमवध ग्योरा है तो आपने देखा कि विभिन विद्वानों ने भुक्तान संतुलन के लिए अपने अपने वचारधारा किस किस तरह से वेक्ति की हैं अब अगर हम बात करें कि वास्तों में ये भुक्तान संतुलन क्या है इसके अंतरगती है हमने देखा लेकिन इसके अंतरगत आयात और निर याने विजिबल इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट और दूसरा होता है अद्रिश्य आयात और नर्यात इन्विजिबल एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट जब हम बात करते हैं द्रिश्य आयात नर्यात की विजिबल इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट नाम से इस पस्ट है जो हम कह सकते हैं कि उन वस्तों को इसमें शामिल किया जाता है जिनका लेखा बंदरगाह में रखे गए रिजिस्टर में होता है वास्तविक रूप से जिनका आयात निर्यात या अंतराश्री वैपार किया जाता है उसको हम दृश्य आयात निर्यात में शामिल करते हैं साथ ही साथ हम यहाँ पर कह सकते हैं कि वर्ष भर किये गए आयात और निर्यात के अमूले के अधार पर हम इनके गढ़ना करते हैं द्रिश्य होते हैं यह इसलिए हम इनको द्रिश्य आयात निर्यात के अंतरगत रखते हैं दूसरा यहां पर हम देखते हैं कि केवल वस्तूओं के आयात निर्यात को ही इसमें शामल किया जाता है क्योंकि सेवाओं का आयात निर्यात जो होता है वो अद्रिश्य आयात निर्यात यानि इन्विजविबल इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट के अंतरगत आता है आपने सुना होगा कि बहुत सारे विदेशी कंपनिया है जो अपनी सिवाएं हमारे देश में देती हैं अगर साधारन शब्दों में हम बात करें तो चिकित्सा के छेतर में देखें चाहे सिक्षा के छेतर में देखें या आनिकिसे टेक्नलोजी के छेतर में देखें हम बहुत सारे doctors से consultant करते हैं जो हमारे देश के नहीं होते हैं विदेशों के होते हैं बहुत सारे educator ऐसे हैं जो अपनी सिवाएं विदेशों में भी देते हैं अपने देश के साथ साथ बहुत सारे आन्य जो technology जो होती है जो हमारे देशों में नहीं है उनको हम दूसरे देशों से लेते हैं उनके जो विशेशक होते हैं उनकी सिवाएं हम दूसरे देशों से लेते हैं ऐसा नहीं है कि हम कि आने देशों से एजुकेटर की या टेक्निशियन्स की या फिर डॉक्टर्स की सिवाएं लेते हैं बलकि हम अपने देश के बहुत से डॉक्टर्स बहुत सारे टी अंतरण होता है आयात या निर्यात के रूप में उसे हम अध्रिश्ष आयात निर्यात इंविजिबल इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट के अंतरगत शामिल करते हैं बात जब हम भुक्तान संतुलन के साथ साथ कही नहीं हमको वैपार संतुलन को भी जान लेना चाहिए तो आध व्यपार संतुलन देखा जाए तो वास्तों में व्यपार के संतुलन के अंतर गयत किसी देश के आयात या निर्यात के अंतर को सपस्ट करता है और जब हम इसका अध्यन करते हैं आयात निर्यात टोटल तो हम उसको भुकतान संतुलन में इसका अध्यन हम करते हैं लेकिन हम ज जो है वो वेपार संतुलन में आ जाता है दूसरा यहां देखते हैं कि अब किसी भी देश का वेपार या तो अनुकूल होगा या फिर प्रतिकूल होगा अनुकूल होगा यानि की अच्छा खासा हम निर्याद भी कर रहे होंगे विदेशी मुद्रा भी हमारे पास आ रही होगे यानि हमारा जो वेपार है वो अनुकूल है दूसरी परिस्तिती आ सकती है जब प्रतिकूल हो यानि की जरूरत या फिर हो सकता है गैर जरूरती हो लेकिन कहीं न कहीं आयात हम बहुत जादा कर रहे हैं निर्याद हम कर कम कर रहे हैं यानि प्रतिकूल परिस्तिती वे प्रोफेसर बेनहम की हम राय जाने तो इन्हों ने कहा है कि एक देश का वैपार संतुलन वह संबंध है जो किसी एक निश्चित अवधी के लिए उसके आयात एवं निर्यातों के मूलने के बीच होता है यानि यह भी आई मानते हैं कि अगर हम वैपार संतुलन की बात करते है तो हमको आयात और निर्यात के बीच का जो गैप है उसको देखना पड़ेगा कि दोनों में अंतर क्या है कौन सा बढ़ा है कौन सा घटा है कुल मिलाकर यह पता लगा ले कि प्रतिकूल स्थिति है कि अनुकूल स्थिति है अब इस आधार पर हम वैपार संतुलन को बिंदुवार हम अंतर किस तरह से सपस्ट कर सकते हैं भुक्तान संतुलन एवं व्यपार संतुलन में अंतर पहला व्यपार संतुलन में आयात निर्यात की जाने वाली दृष्य मदों को ही शामिल किया जाता है जबकि भुक्तान संतुलन में दृष्य मदों के साथ साथ का एक भाग है जबकि भुखतान संतुलन के भारना अधिक प्यापक होती है किसी देश का व्यपार संतुलन पक्षमें होना कोई अधिक चिंता का विश्य नहीं है जबकि यदि भुक्तान संतुलन पक्षमें नहीं है तो यह चिंता का विशय है चौथा व्यपार संतुलन अनकूल या प्रतिकूल हो सकता है जबकि भुक्तान संतुलन सदा ही संतुलित रहता है पांचवा, व्यपार संतुलन में केवल आयात निर्यात को ही बात दिया जाता है, जबकि भुक्तान संतुलन में आयात वर निर्यात के अत्रिक पुंजिगत लेन देन भी संबलित रहते हैं किसी विधेश का वेपार संतुलन पक्ष या विपक्ष में हो सकता है। लेकिन उसका भुकतान संतुलन सदयोसंतुलित रहता है। साथा व्यापार संतुलन में केवल विदेशी व्यपार के दिखने वाली मदों को ही शामिल किया जाता है जबकि भुक्तान संतुलन में सभी अद्रिश्य वस्तुएं सम्मलित की जाती है आठवा व्यापार संतुलन के पक्ष या विपक्ष का देश की अर्थ व्यवस्ता पर अन्य बातों के समान रहने पर कोई विशेश प्रभाव नहीं पड़ता जबकि भुक्तान संतुलन की असामिता का देश की अर्थ व्यवस्ता पर प्रत्यक्ष एवं व्यापक प्रभाव पड़ता है नुवा व्यापार शेश संतुलित अनुखूल या प्रतिपूल हो सकता है जबकि भुखतान शेश सदयव संतुलित होता है दसवा, व्यापार संतुलन भुक्तान इस्तिती का आर्थिक विसलेशन है जबकि भुक्तान संतुलन किसी देश की भुक्तान इस्तिती का संपूर विसलेशन है ग्यारवा, व्यापार संतुलन का आर्थिक विसलेशनों के नेनेओं से कब उपयोग होता है इसके विपरित भुक्तान संतुलन का आर्थिक विसलेशनों एवं नेणियों में अधिक उप्योग होता है बारवा, व्यापार संतुलन का भुक्तान संतुलन के तुलना में कम महत्तु होता है इसके विपरेद बुक्तान संतुलन का वैपार संतुलन से अधिक मात्तु होता है क्योंकि या देश के इस्थिती पर अधिक प्रकाट डालता है वैपार संतुलन के बारे में हमने जाना बुक्तान संतुलन के बारे में भी हम लगबग जान चुके हैं अर्थ को और परिभाशाओं को तो लगबाग समझे चुके हैं